Hello everyone, welcome back to Inside Home vlogs. तो यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ, मैंने एक सूट स्टिच किया है। ये सूट मैं लेके आई थी जब मैं जयपुर गई थी ना घूमने के लिए, तब वहाँ से लाई थी और तब से ये रखा हुआ था, मुझे टाइम ही नहीं मिला। और आज मैंने इसको फटाफट से कट किया और ये कुछ दो घंटे के अंदर मैंने पूरा सूट बिल्कुल कंप्लीट करके तैयार कर दिया है। पर इसका जो नीचे का कपड़ा था, मतलब नीचे सलवार का जो कपड़ा दे रखा था, उसका मैंने पैंट बनाया हुआ है, तो वो बिल्कुल भी मतलब अच्छा नहीं निकला है। तो कभी भी कहीं भी बाहर जाते हैं घूमने और वहाँ से कुछ भी ख़रीदते हैं तो पूरा चेक करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि सिर्फ कुर्ता का जो कपड़ा होता है वो दिखा दिया जाता है और नीचे का कपड़ा कोई नहीं दिखाता, तो इस वजह से वो बहुत ख़राब निकला।
तो मैंने कुछ ड्रेसेस खरीदी हुई हैं जो कि मैंने पहले भी बताया था। तो अभी आज मुझे टाइम मिला तो मैं अपनी ड्रेसेस दिखाती हूँ। एक मैंने ये लिया हुआ है, ये मुझे बहुत अच्छा लगा। तो ये इस तरह से है, ऐसा इसके नीचे ऐसा है, नेट सा लगा हुआ है इस तरह से फुल वर्क में। तो एक है ये कॉटन में, ये है कुछ ऐसा सा, पूरा ऐसा है, नीचे वर्क है इस तरह से। थर्ड है ये, तो ये वाला ये वाला मैंने लिया है वन एटी का, वन एटी का मिला है। इस तरह से वर्क है इसमें और ये कुछ कॉटन का कपड़ा ही है। और ये देखिए ये वाला,
इस पे फुल चिकनकारी लखनवी कढ़ाई, तो स्लीव्स पे भी दिया ना, बहुत अच्छा पैटर्न है, मुझे पर्सनली अच्छा लगा ये। तो ये वाला है चार सौ पच्चीस रुपये का, लाई नीचे का किसी में भी नहीं है, सिर्फ ऊपर का चार सौ पच्चीस, one eighty. And this one, ये मेरा सबसे फेवरेट वाला ड्रेस है। तो ये वाला है, ये फाइव ट्वेंटी फाइव, पाँच सौ पच्चीस का। ये मेरा सबसे फेवरेट है। स्पेशली मैं यही वाला लेने गई थी, फिर ये भी ले लिया, ये भी ले लिया, बट ये वाला मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लग रहा अभी भी, मतलब मेरा फेवरेट तीनों में से यही है। और वो सूट तैयार हो रहा है तो नए मेरे पास चार जोड़ी हो जाएंगे।
तो अभी मैं इनको फोल्ड लगा के रख देती हूँ, हल्का सा फोल्ड लगा के रखूँगी क्योंकि अभी इनकी फ़िटिंग लगानी है। ये आ, मेरे साइज़ के तो है नहीं, फ्री साइज़ ही था, मतलब आप अगर अपना साइज़ लेना चाहें तो नहीं था उनके पास में। और ये मेरे आ, जो हम लोग जहाँ पे रहते हैं हमारी सोसाइटी में ही एक लोगों ने अभी नया स्टॉक मतलब लाए हैं वो आ, उनकी ऐसे मतलब बाहर फैक्ट्री वगैरह है, तो अभी यहाँ पे उन्होंने थोड़ा बहुत शुरू किया है इस तरह से ड्रेसेज वगैरह लाना, तो बस वहीं से ले लिया। तो अभी फ़िलहाल बाहर का जो इनका प्राइस है वो बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे हमें फिर भी बहुत सही प्राइस में मिल गया है। तो बस यही सारी ख़रीदारी हमने की है। तो बस अभी आ गई हूँ मैं किचन में, अभी काम स्टार्ट करते हैं खाना वगैरह बनाने का। और अभी बहुत टाइम नहीं हुआ है, पाँच बज रहे हैं और मेरे काम जल्दी स्टार्ट हो जाते हैं। तो आज मुझे काफ़ी सारी चीज़ें बनानी है। आ, मुझे यहाँ पे बनाना है लौकी का रायता और कटहल भी आया हुआ है तो उसकी सब्ज़ी, चावल, रोटी वो तो डिनर में बनेगा ही, साथ में रायता भी बना रही हूँ क्योंकि लौकी और छाछ दोनों ही आई हुई है रायता बनाने के लिए। अभी दो दिन पहले मैंने रायता बनाया था जो कि बहुत टेस्टी बना था, तो बस इसीलिए दोबारा से बनाने के लिए ये फिर से सब कुछ लेकर आए हैं। तो आजकल तो गर्मी इतनी होने लगी, गर्मी में लौकी जो होती है बहुत अच्छी होती है खाने के लिए, तो ठंडी भी होती है, तो बस इसलिए लौकी खाना भी चाहिए और रायता वगैरह बना के आराम से उसको खाया जा सकता है। और दाल में भी डाल के बना सकते हैं, वो भी बहुत अच्छी बनती है।
और सब्ज़ी तो मैं बहुत कम बनाती हूँ क्योंकि सब्ज़ी हम लोग कम पसंद करते हैं, ऐसे हमें ज़्यादा अच्छी लगती है। तो बहुत सिंपल तरीके से मैं रायता बनाने वाली हूँ, आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। और बहुत इजी तरीका है, जब भी आप बहुत वैसा करने का, ताम झाम करने का मन ना हो और चाहिए कि टेस्टी भी बन जाए, मेहनत भी ना लगे, तो इस तरह से रायता बना सकते हैं। बहुत बहुत टेस्टी भी बनेगा और बहुत आसान है। बस लौकी को सिंपली रफली काट लेना है छोटे छोटे पीसेज में और ये फटाफट से कट जाएगी क्योंकि आजकल लौकी बहुत ही सॉफ्ट आ रही है, बिल्कुल भी बीज वगैरह नहीं होता है, तो इसका रायता और भी ज़्यादा टेस्टी होता है। तो बस इसको फटाफट से काट लेना है जितनी भी चाहिए आपको क्वांटिटी में। आ, मेरे पास ये छोटे-छोटे दो थी, एक की मैंने दाल बना दी थी कल, आई तो तीन थी पर इतनी बड़ी थी उसको मैंने दाल में डाल के बनाया था, वो भी बहुत स्वाद लगती है दाल भी लौकी वाली। तो वो देखिए दोनों लौकी को मैंने काट लिया है, छोटे-छोटे पीसेज में काट लिया है। तो अब इसको हम अच्छे से धुल लेंगे, पहले पानी से इसको अच्छे से वॉश कर लेना है और इसके बाद इसको कुकर में डाल लेंगे। सारी की सारी लौकी हमें उबाल लेनी है जिससे कि ये बहुत जल्दी बन जाएगी। और कुछ भी इसमें नहीं ऐड करना है, नॉर्मल पानी बस लेकर कुकर में बस इसमें डालेंगे पानी। और यहाँ पे मैं साफ़ पानी डाल रही हूँ और पीने के पानी में इसको अच्छे से उबाल लूँगी। तो यहाँ इंडक्शन में रख देते हैं इसको, एक दो सीटी लगाने पे बस ये उबल जाएगी। तो जब तक उधर हमारी लौकी उबल रही है तब तक मैं यहाँ पे कटहल साफ़ कर लेती हूँ। तो कटहल को आ, जो भी एक्स्ट्रा होता है जो मैं नहीं चाहिए होगा तो उसको मैं काट के अलग कर दूँगी। हालांकि यहाँ पे कटहल कटा हुआ ही मिलता है और अभी कटहल का सीज़न जा आ, मतलब चला ही गया है, ये तो स्टोर्ड वाला कटहल ही है। तो बस इसको मैं साफ़ कर लूँगी और जो भी हमारा कूड़ा वगैरह निकला है मतलब <laughs> सारा वो मैं साइड में रखती जा रही हूँ पॉलीथीन में ही, इसको मैं डस्टबिन में ऐसे ही डाल दूँगी। इससे क्या है ना, स्लैब भी गंदा नहीं हुआ और एक्स्ट्रा बर्तन भी कोई नहीं लगा रखने के लिए। तो यहाँ पे प्याज भी काटती जा रही हूँ मैं साथ में। सब्जी की तैयारी कर लेती हूँ फटाफट, तो इधर सब्जी भी बन जाएगी। और कटहल की सब्जी में भी ज़्यादा कुछ एक्स्ट्रा वो करने की ज़रूरत नहीं होती, सिंपली कटहल तो कटा हुआ होता ही है, बस प्याज वगैरह काटना होता है और लहसुन, बस मसाला तैयार करके इसको छौंक दूंगी इधर, तो कटहल की सब्ज़ी भी हमारी बन जाएगी। और अभी शाम हो रही है धीरे धीरे, तो बस इस खाना वगैरह बना देंगे, इस तरह से तैयारी करके रख देंगे बाकी चीज़ों की, जैसे रोटी वगैरह और चावल की, आ, क्योंकि सब्ज़ी तो गर्म हो जाती है और चावल रोटी तुरंत ही अच्छा लगता है। तो मैं चावल को धुल के रख देती हूँ। और जब चावल ना बीस पच्चीस मिनट के लिए धुल के रख दो, यानी कि पानी में भिगो कर रख दो, उसके बाद चावल बनाओ तो बहुत अच्छा चावल बनता है, बिल्कुल खिला खिला।
और जो नया चावल होता है ना, उसको तो बिल्कुल ही डायरेक्ट मत बनाओ। आ, मेरे जो घर से भी चावल आया है वो नया है तो मैं उसको पंद्रह बीस मिनट पहले मतलब धुल के रख देती हूँ और वो अच्छे से आ, मतलब भीग जाता है। तो उसके बाद फिर जब चावल बनाते हैं ना तो वो बहुत खिले खिले से बिल्कुल भी नहीं लगता है कि ये नए चावल हैं और वो बिल्कुल खिले खिले से अलग अलग से बनते हैं। तो स्पेशली हमें वैसे ही चावल पसंद हैं तो वो बहुत टेस्टी बनते हैं। तो यहाँ पे मसाले भी ख़त्म हो रहे थे तो वो मैं भर लेती हूँ मसालदानी में। और शाम के समय थोड़ा सा रिलैक्स होके काम करने को मिलता है। सुबह में तो बहुत जल्दी जल्दी काम होते हैं तो इतना टाइम नहीं होता ये सारी चीज़ें करने का। और यहाँ पे वही जो हमारे रेगुलर मसाले हैं वो मैंने मिक्स कर लिए और कटहल की सब्ज़ी तो मैंने कई बार बनाई है तो कई बार मैंने वीडियो में शेयर भी की है। तो मैं कटहल की सब्ज़ी कई तरीके से बना लेती हूँ जब मेरा जैसा मन होता है। तो आज मैंने यहाँ पे दो प्याज काट लिए हैं और लहसुन को मैं अलग से कूट लूँगी। मसाला ऑलरेडी मैंने भिगो के रख दिया है, गरम मसाला, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर, नमक, ये सारी चीज़ें मैंने भिगो कर रख दी हैं। तो देखिए ये सारी तैयारी करते करते मेरी जो लौकी है वो भी उबल गई है। तो अभी लौकी को मैं छान के ये इसमें रख दूँगी, ये ठंडी हो जाए, क्योंकि अभी इसमें आगे जो प्रोसेस करना है वो हाथों से होगा, तो इसलिए इसका ठंडा होना ज़रूरी है। जब तक ये इधर ठंडी होगी मैं सेम कुकर को पानी से अच्छे से धुल लेती हूँ और इसी में बनाऊँगी मैं कटहल की सब्ज़ी। तो उधर लौकी ठंडी हो रही है, इस, इस तरफ मैं सब्ज़ी फ्राई कर देती हूँ। तो यहाँ पे मैं कुकर को रख देती हूँ जब तक ये गर्म होगा। फिर इसमें डालते हैं सरसों का तेल, और सरसों के तेल में सब्जियाँ बहुत अच्छी बनती हैं। बाकी सारे तेल जैसे रिफाइंड वगैरह हैं बहुत हेल्थ के लिए अच्छे भी नहीं होते हैं, बहुत नुकसान भी करते हैं।
इसलिए हम लोग ना जो रिफाइंड ऑयल होता है बिल्कुल ही अवॉइड करते हैं। जब होली आई थी, गुजिया बनानी थी, तब हम घी में भी नहीं बना बना सकते थे, तो इसलिए हमने रिफाइंड तब भी लिया था। नहीं सालों साल मेरे घर में रिफाइंड आता ही नहीं है। पूरियाँ भी हम सरसों के तेल में ही बनाते हैं, क्योंकि रिफाइंड या मस्टर्ड ऑयल दोनों ही सेम प्राइस पे मिलते हैं और मस्टर्ड ऑयल अच्छा होता है खाने के लिए, तो इसलिए हम उसी को यूज करते हैं। तो यहाँ पे मैंने प्याज डाल दिया है और प्याज को मैं अच्छे से फ्राई करूँगी। प्याज को बिल्कुल डार्क फ्राई करना है, लाइट फ्राई नहीं करना है, नहीं तो स्वाद ख़राब हो जाता है सब्ज़ी का। किसी किसी सब्ज़ी में होता है कि लाइट ऑनियन फ्राई कर लो, मतलब हल्का हल्का भून लो तो भी काम चल जाता है, पर इसमें अच्छे से बिल्कुल रेड कर लेना है और उसके बाद इसमें जाएगा लहसुन। लहसुन को मैंने अच्छे से कूट लिया था, मैंने यहाँ पे मसाला नहीं पीसा है, नहीं तो मैं मसाला जब पीसती तो वहीं पे लहसुन पीस लेती। तो फ़िलहाल लहसुन वगैरह अच्छे से फ्राई होने के बाद जो भी मसाला मैंने घोल बनाकर रखा था वो डाल दिया है।
अब इस स्टेज में बहुत अच्छे से पकाना है मसाला, बिल्कुल तेल जब तक रिलीज ना करने लगे बहुत अच्छे से पका लेना है। तो यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगता है, जब थोड़ा टाइम देना होता है। तो देखिए अभी काफ़ी हद तक मसाला पच, पक चुका है, यहाँ पे तेल अच्छे से रिलीज होने लगा है। पर अभी मैं थोड़ी देर इसको और पकाऊंगी। आ, अभी आ, इसको पाँच मिनट के लिए और भूनूंगी। मुझे बिल्कुल रेड रेड मसाला चाहिए, बिल्कुल भुना हुआ। और देखिए ये आज ऑफिस से जल्दी आ गए तो इधर मैंने चाय भी रख दी है। जल्दी मतलब एक साढ़े छः आ गए, साढ़े पाँच बजे ऑफिस से निकल गए थे तो एक घंटे में पहुंच गए हैं। अदरवाइज़ सात बजे के आसपास आते हैं, तो साढ़े छः से सात के बीच में आ जाते हैं। तो यहाँ पे अब बन गई है शाम की चाय और आज चाय बिल्कुल टाइम से बनी है, साढ़े छः बज रहे हैं। और इस समय शाम होने लगती है, मतलब अंधेरा भी नहीं होता है, शाम हो रखी है। तो यहाँ पे दो कप चाय बनाई है, अभी बैठ कर आराम से चाय पीते हैं। इधर हमारी सब्जी तो पक ही रही है, तो मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो यहाँ पे मैं इसमें डाल देती हूँ कटहल। और कटहल मैंने ना ही बॉईल किया हुआ है और ना ही पहले से फ्राई किया है। तो अब इस स्टेज पे मैं इसको मसाले के साथ में फ्राई करूँगी। तो बस इसको मैं यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लूँगी मसाले के साथ और इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है अभी फ़िलहाल। ढक्कन लगा के इसको मैं फ्राई होने दूँगी। और बाहर का मौसम दिखा रही हूँ मैं यहाँ पे आप सभी को, क्योंकि इतना प्यारा व्यू है, बिल्कुल बाहर ना रेड रेड सी लालिमा छाई हुई है। तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत अच्छा सा प्यारा सा व्यू हो रखा है। और आजकल तो वैसे भी अच्छा लगता है ना, बाहर बिल्कुल पौधों, जो पेड़ पौधे हैं उनमें बिल्कुल नए पत्ते आए हुए हैं। तो शाम के समय बहुत अच्छा लगता है, बहुत प्यारा सा लगता है। तो बस यहाँ पे देखिए मैंने इतना सा कैप्चर किया, बहुत मस्त सा व्यू था। और उधर चाय वगैरह हमने पी ली। इधर यहाँ पे मैंने गैस को स्लो कर दिया था, तो ये लगा भी नहीं मसाला आ, मतलब नीचे से। तो बस अब यहाँ पे मैंने इसमें ऐड कर दिया है पानी। बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, जितनी ग्रेवी चाहिए उतना ही पानी ऐड करना है, क्योंकि कटहल आप काफ़ी हद तक पक चुका है। तो बस इस तरह से मैंने सब्ज़ी भी बना दी है। और यहाँ पे मैं चावल को धुल के मैंने रख दिया है पानी में। और इधर अब बनाते हैं रायता। तो रायता के लिए मैंने दो पैकेट छाछ ली है, यहाँ पे मैंने तड़का छाछ ली हुई है। तो दोनों पैकेट में फाड़ लूँगी, कटोरे में छाछ निकाल लेती हूँ। और ये सुबह से फ्रिज में रखी हुई है तो काफ़ी ठंडी हो रखी है। और हम लोग को ना तड़का छाछ ज़्यादा अच्छी लगती है, प्लेन वाली छाछ कम अच्छी लगती है। और लौकी को अभी लौकी में जितना भी पानी है ना उसको निकाल लेना है। तो यहाँ पे आप चाहें तो ऐसे भी ऐड कर सकते हैं, पर अगर आपको लौकी का स्वाद कम पसंद आता है ना तो इसका जो पानी होता है उसको निचोड़ कर निकाल दो तो फिर काफ़ी अच्छा स्वाद आता है। और हम रायते में दही नहीं यूज़ करने वाले हैं, ये सिर्फ छाछ से ही अच्छा सा थिक सा रायता बन जाएगा। तो यहाँ पे जितनी भी लौकी है उसको मैं हाथों से दबा दबा के प्रेस करके अच्छे से पूरी लौकी का मैं पानी निकाल दूँगी अच्छे से। और देखिए ये बिल्कुल अच्छे से गल चुकी है, तो इसलिए कद्दूकस करने या पीसने की ज़रूरत नहीं थी, इसलिए बॉईल करके बहुत आसानी रहता है। आप चाहे तो पहले कद्दूकस करके भी बॉईल कर सकते हैं, पर उसकी ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये अच्छे खासा पेस्ट बन जाता है उबलने के बाद में। और जो भी चंक्स दिखते हैं, अगर आपको ऐसे नहीं चाहिए तो आप भी इस स्टेज पे इसको अच्छे से मसल सकते हैं और ये बहुत अच्छे से फूट जाएंगे। चम्मच की हेल्प से प्रेस कर करके इनको आ, फोड़ सकते हैं जो भी पीसेज अगर दिख रहे हैं। और हमें तो ऐसे पसंद है, तो अभी इसको मैं डायरेक्ट ही छाछ में मिक्स करने वाली हूँ। तो अब इस लौकी का जो आ, पेस्ट है इसको मैं इसमें मिक्स कर दूँगी सिंपली। आ, कुछ भी नहीं करना है, छाछ में अच्छे से मिक्स कर देना है। और आप चाहे तो प्रेस कर करके इसको पूरा फोड़ दें। आ, मुझे थोड़े बहुत चंक्स भी चाहिए, खाने में अच्छे लगते हैं रायता में। तो बस अब चलिए छाछ सॉरी रायता का हम तड़का तैयार कर लेते हैं। तो बस रायते की जान होती है ये तड़का, और ये बहुत अच्छा तड़का होता है। अगर आपको चटपटा स्पाइसी सा रायता पसंद है ना तो ये तड़का ज़रूर लगाएं। और आप चाहे तो सिंपल प्लेन रायता भी बना सकते हैं, उसमें तड़के की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन ये वाला रायता मैंने अभी पिछली बार बनाया था तो इनको बहुत अच्छा लगा और हमें भी अच्छा लगा। तो इस तरह से यहाँ पे मैंने सरसों का तेल लिया है थोड़ा ज़्यादा, और इसमें मैंने डाल दिए हैं कटे हुए लहसुन। और अभी इसमें डालूँगी मैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर कलर के लिए, आ, मतलब थोड़ा सा येलो हो जाएगा तो रायता अच्छा लगेगा देखने में, इसलिए इसमें मैं हल्दी पाउडर डालूँगी। पहले मैं यहाँ पे हींग ऐड कर देती हूँ ताकि हींग भी अच्छे से पक जाए। और जीरा मेरे पास है नहीं, इसलिए जीरा नहीं डाल रही हूँ, आप चाहे तो जीरा भी डाल सकते हैं। तो जब भी आ, दोनों चीज़ें पक जाएं उसके बाद ये सारी चीज़ें ऐड करनी, यानी कि जो भी मसाले मैं यहाँ पे ऐड करती हूँ, हल्दी पाउडर और यहाँ पे डाला है मिर्च पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला, तो वो आ, फ्लेम ऑफ करके ऐड करना है, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। तो ये था हमारा तड़का, और इसको डालने के बाद रायते का बिल्कुल कलर और स्वाद बिल्कुल चेंज हो गया है। और यहाँ पे आप डालेंगे काला नमक, रायते में काला नमक ज़रूर डालें, इससे रायता बहुत टेस्टी बनता है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है ढेर सारा काला नमक। और अब इसमें थोड़ा ही जो सिंपल वाला सादा नमक होता है वो डालूँगी, क्योंकि अभी काला नमक पड़ चुका है तो उससे ही नमक का काफ़ी स्वाद आ जाएगा। जो थोड़ा बहुत कम है तो मैं साधारण नमक यहाँ पे डाल देती हूँ सिंपल सा।
और अभी बस इसमें जाएगा कटा हुआ धनिया, क्योंकि रायते में धनिया अच्छा लगता है। अगर अगर आप नहीं डालते हैं तो डाल के देखिए, देखने में तो अच्छा लगता है, खाने में भी अच्छा लगता है। तो बस ये सिंपल सा रायता, टेस्टी सा रायता बन के बिल्कुल रेडी है। और इस तरह से आप चटपटा सा रायता तुरंत बना सकते हैं, मतलब ये बहुत फास्ट प्रोसेस है। बस लौकी को जस्ट उबालना होता है और बस उसके बाद तड़का दे देना होता है। बस तड़का आपको ध्यान देकर मतलब बनाना है, अगर ये जल गया तो फिर रायते का स्वाद ख़राब हो जाएगा। तो ये था एक डिफरेंट तरीके का रायता और आप ट्राई करिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो यहाँ पे अभी मेरी सब्ज़ी भी बिल्कुल पक कर रेडी है, तो इसमें भी मैं कटा हुआ धनिया डाल देती हूँ। तो इस तरह से मेरा जो सब्ज़ी और रायता है वो रेडी है डिनर के लिए। अब मैं यहाँ पे राइस अभी नहीं बनाऊँगी, अभी करीब 20-25 मिनट बाद मैं इसको राइस पकाऊँगी और रोटियाँ भी, तो आटा भी मैं लगा के रख देती हूँ। तो बस इस तरह से अभी हम लोग जा रहे हैं नीचे टहलने के लिए। मैंने कपड़े भी चेंज कर लिए हैं। इस तरह से मैंने डिनर की तैयारी कर दी और इस तरह से मतलब टाइम निकाल के हम टहलने जाते हैं। तो सात साढ़े सात का टाइम हो रहा है और हम अभी नीचे आए हुए हैं टहलने के लिए। तो मैंने ऐसे सिंपल सी टी शर्ट पहन रखी थी, तो अभी मैंने कुर्ता डाल लिया क्योंकि नीचे कोई ना कोई मिल जाता है तो फिर अच्छा नहीं लगता है। तो बस इस तरह से अथर को लेकर, आज हम अथर की साइकिल भी लेकर आए हैं, तो यहाँ पे हम टहलने आए हैं और नीचे खुल गई है मदर डेयरी, तो हम खा रहे हैं आइसक्रीम। तो आज का व्लॉग कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताना। व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। तो चलिए मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।